अगर मैं कहूं एक बार एक डायरेक्टर ने एक राइटर की picnic बर्बाद कर दी और उस वजह से Hindi Cinema को मिल गई एक यादगार फिल्म, तो शायद आप सोच में पड़ सकते हैं। किस्सा है फिल्म Amar Akbar Anthony का। Manmohan Desai को तो आप लोग जानते ही होंगे, बहुत बड़े डायरेक्टर थे। अमिताभ के साथ कुली, मर्द, सुहाग जैसी कई बड़ी बड़ी हिट्स बनाई उन्होंने। तो Manmohan Desai रोजाना की तरह सुबह सुबह अखबार पढ़ रहे थे। पढ़ते पढ़ते उनकी नजर एक खबर पे गई। खबर थी, पार्क में तीन बच्चों को छोड़कर एक आदमी ने की आत्महत्या। खबर ने मन जी को बेचैन कर दिया। मन जी के मन में सवाल उठा कि अगर ये आदमी आत्महत्या नहीं करता तो क्या होता? क्या वो वापस पार्क में लौट के आता? क्या उसे बच्चे वहीं मिलते? उनका दिमाग यही कसरत कर रहा था कि अचानक बेल बजी। देसाई साहब यूं ही ख्यालों में खोए से उठे और दरवाजा खोल दिया। सामने उनके दोस्त और उस दौर के मशहूर राइटर प्रयागराज जी खड़े थे, जिन्होंने उनकी ज्यादातर फिल्में लिखी हैं। प्रयाग जी Manmohan Desai के फार्म हाउस की चाबी लेने आए थे, परिवार के साथ picnic मनाने जा रहे थे। मनमोहन जी चाबी देते हुए बोले, क्या हो अगर वो आदमी आत्महत्या न करे? प्रयागराज चौंके, पूछे माजरा क्या है भाई? मनमोहन जी ने पूरी खबर सुनाई। प्रयागराज ने चाबी टेबल पर रखी और वहीं बैठ गए। सुबह से शाम, शाम से रात, और इन दो दीवानों ने एक फिल्म की कहानी बना डाली। रात को प्रयागराज उठे और बोले, मैं कल फिर आता हूं। अब घर जाके प्रयागराज को बीवी से कितनी डांट पड़ी ये तो हमें नहीं मालूम, लेकिन जो कमाल की कहानी उन्होंने देसाई साहब के साथ बनाई उसे सारी दुनिया जानती। Amar Akbar Anthony उस साल की सबसे बड़ी हिट तो थी ही, आज भी इसके गाने और डायलॉग सुपरहिट है। अरे ऐसा तो आदमी दो ही टाइम भागता है, या ओलंपिक का रेस हो या पुलिस का केस हो। Lights Camera Kissey में एक किस्सा ये भी।